एक महिला जिसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, वो दिखने में ऐसी लग रही है कि बस उसके शरीर में मानो साँसें ही बची हों। ये तस्वीर याद है आपको? कैसे महाराष्ट्र के जंगलों से इस महिला को रेस्क्यू किया गया था। इस वक्त आप तस्वीर देख रहे हैं, ये जंजीरों से बंधी हुई थी, लोहे की जंजीर से इसे जकड़ दिया गया था और कहानी निकल कर आई थी कि इसके पति ने इसे 40 दिन पहले जंगल में ले जाकर पहले टॉर्चर किया, इसके बाद इसे जंजीर से बांध दिया और पेड़ों से लटकाकर भाग गया और 40 दिन तक ये उसी जंगल में पड़ी रही, ना इसने कुछ खाया ना इसने कुछ पिया। ये कहानी जब सामने आई तो हर किसी को दुख हुआ, बहुत ही मार्मिक कहानी थी। लेकिन अब ये कहानी पलटती हुई नजर आ रही है। अगर मैं आपसे कहूँ कि महिला ने ऐसा खुद ही किया है तो क्या आप यकीन करेंगे? आपको यकीन करना पड़ेगा, क्योंकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में कई सारी चौंकाने वाली चीज़ें अब सामने आई हैं। कहानी निकल कर आई है कि Visa के लिए इस महिला ने ये पूरा ड्रामा रचा था। और भी कई तरीके की कहानी है, एक एक करके आपको समझाऊंगी, लेकिन उससे पहले आप ये समझिए कि इस महिला का तो कोई पति ही नहीं है, तो आखिर जंगल में इसे छोड़ किसने दिया? कौन था जो इसे टॉर्चर कर रहा था? और क्या इस महिला ने खुद से लोहे की जंजीर इकट्ठा की और उसके बाद ये खुद जंगल गई और वहाँ जाकर इसने अपने आप को बांधा, चाबी बगल में ही फेंक दी। और इसके बाद जब पुलिस वाले आते हैं, जब गांव वाले इसका रेस्क्यू करते हैं, तब कहानी निकल कर आती है कि इसके पति ने इसे टॉर्चर किया और जंगल में छोड़ दिया। तो दरअसल क्या है पूरी कहानी, कैसे कैसे इन्वेस्टिगेशन हुई और अब क्या नई चीज़ सामने आई है, वो एक एक करके आपको समझाती हूँ। तारीख 27 जुलाई, समय सुबह के करीब 7 बजे और जगह थी मुंबई से 450 किलोमीटर दूर सिंधुदुर्ग का सांतावाड़ी, माफ़ करिएगा सावंतवाड़ी। यहाँ पर एक जंगल है जहाँ पर पांडुरंग जो 60 साल के एक बुजुर्ग हैं, वो अपने उस जंगल के अंदर गाय को चरा रहे थे। अब लगातार उनकी रोज़ की हैबिट थी, वो सुबह सुबह उठकर अपनी गायों को चराने जाते थे, तो उन्हें 3-4 दिन से एक अजीब सी आवाज़ें उस जगह पर सुनाई दे रही थी, पर उन्हें लगता कि जंगली जानवर होगा इसलिए ज़्यादा आगे नहीं जाते। अब ऐसे में जो 27 जुलाई का सुबह सुबह का दिन था, 7 बजे के आसपास, पांडुरंगा फिर से जंगल में अपनी गाय को चरा रहे थे। अब उस रोज़ इन्हें बर्दाश्त नहीं होता क्योंकि जो आवाज़ें थी वो थोड़ी और ज़्यादा तेज़ होती हैं, जैसे कोई करा रहा है। पांडुरंगा को लगता है हो सकता है किसी ने जानवर को मार दिया हो, कोई आदमी फंसा हो, किसी जानवर ने किसी शख्स पर अटैक किया हो, इसलिए वो धीरे-धीरे जहाँ से आवाज़ आती है उस आवाज़ को सुन सुनकर आगे बढ़ते हैं। अब जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि एक जो महिला है जिसकी हालत पूरी तरीके से ख़राब है, उसके कपड़े भी पूरी एक तरीके से फटे-वटे कपड़े उसने पहने हैं, पूरी तरीके से वो मटमैली गंदी हो चुकी है, मिट्टी से लिपटी हुई है और तो और वो पेड़ से लटक कर बंधी हुई है। आप ये तस्वीर भी देख रहे हैं कैसे जंगल में एक महिला उस वक्त पांडुरंगा को इस अवस्था में मिली थी और देखने भर से पता लग रहा है कि उसकी हालत ठीक नहीं है।
पांडुरंगा उसके करीब जाते हैं, जंजीर हटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो पूरी तरीके से उस महिला को आज़ाद नहीं करा पाते। वो भागे भागे अपने गांव जाते हैं, वहाँ के लोगों को बताते हैं, सरपंच को बताते हैं और फिर जो सरपंच हैं वो फ़ौरन पुलिस को फ़ोन करते हैं कि ऐसी ऐसी एक हमें खबर मिली है, हमारे गांव के एक शख्स ने आके बताया है कि जंगल में एक महिला इस अवस्था में पेड़ से बंधी हुई है। अब इसके बाद पुलिस की टीम रवाना होती है और इधर जो गांव वाले हैं वो भी वहां पर पहुंचते हैं और उस महिला का रेस्क्यू करते हैं। उसमें से एक शख्स था गांव का ही, विकास, जो थोड़ा नौजवान शख्स था, वो महिला को स्ट्रेचर पर एक तरीके से उसको पहले पेड़ से धीरे धीरे नीचे उतारता है, उसकी जंजीरें जो हैं वो काटी जाती हैं, लोहे की तोड़ी जाती हैं, अगर रस्सी वस्सी कहीं थी वो हटाई जाती है और इसके बाद उस महिला को स्ट्रेचर के ज़रिए नीचे उतारा जाता है और फिर जब उसे नीचे लाकर ज़मीन पर रखा जाता है तब तक पुलिस वाले भी आ जाते हैं। उस वक्त फिर इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है। तब देखा जाता है कि जो महिला है उसके बाल पूरे बिखरे हैं, उसके नाखून फटे हुए हैं, उसके उंगलियों पर भी बिल्कुल एक तरीके से चमड़ी ऐसा लग रहा था बची ही नहीं है। और अब सब लोग डर भी जाते हैं। यहाँ पर हर किसी को ये सवाल होता है, जो गांव वाले थे उनको ये लगता है कि जो महिला है वो कैसे जंगल में बंधी और किसने उसे बांधा। और जब महिला से इस बारे में पूछा जाता है तो वो कुछ खास बोल नहीं पाती, क्योंकि उसका जो जबड़ा है वो पूरी तरीके से अकड़ गया था। लेकिन ऐसे में जब उसे अस्पताल ले जाया जाता है तब वो हाथों से लिख कर ज़रूर पुलिस वालों को बताती है कि उसके साथ क्या हुआ। लेकिन जब जो महिला है जब वो पुलिस वालों को बताती है कि उसके पति ने उसे जंगल में लाकर छोड़ दिया, फिर उसे जंजीरों से बांध दिया और इसके बाद वो वहाँ से भाग गया है, उसने चालीस दिन से कुछ खाना खाना पानी नहीं खाया, ये सारी चीज़ें वो लिख कर पुलिस को बता देती है। तो ऐसे में गांव वाले भी एक सवाल में आ जाते हैं, उनको भी लगता है कि आखिर जो महिला है ये चालीस दिन से जंगल में है तो ये बची कैसे है। सबसे बड़ा सवाल हर किसी के दिमाग में यही आता है कि सुरक्षित कैसे है, क्योंकि जो पांडुरंगा है, जो विकास है, जिन्होंने इसका रेस्क्यू किया, उन सबका यही कहना था कि वो जंगल इतना खतरनाक है, वहाँ पर जंगली जानवर घूमते हैं और ऐसे में किसी महिला का या कोई भी शख्स हो, कोई पुरुष हो, कोई बच्चा हो, वो इतने दिन से उस जंगल में बंधा हुआ है, वो अपनी सहायता नहीं कर सकता, ऐसे में कोई भी जंगली जानवर उस पर अटैक कर सकता था, तो वो ज़िंदा कैसे है, चालीस दिन से लगातार वो जंगल में कैसे है, ये एक सबसे बड़ा सवाल था। इधर महिला अपने बारे में बता देती है पुलिस को लिख कर। आप इस वक्त जो तस्वीर देख रहे हैं वही तस्वीर भी है जहाँ पर वो लिख कर पुलिस को एक एक चीज़ बता रही है। वो बता रही है कि उसे एक इंजेक्शन दिया गया है जिसकी वजह से जो उसका जबड़ा है वो लॉक हो चुका है, वो कुछ बोल नहीं पा रही, वो कुछ खा पी नहीं पाएगी। और साथ ही साथ वो ये बताती है कि उसके हस्बैंड ने उसे ले जाकर वहाँ पर बांध दिया है। एक स्टेशन का नाम भी लिखती है, मैं उस स्टेशन का नाम आपको बताती हूँ। वो लिखती है कि उसे मुर्दू मुद्रा मुद, मदुरा रेलवे स्टेशन से उसका पति लाया था और इसके बाद उसने जंगल में ले जाकर उसे बांध दिया है। अब पुलिस के लिए सबसे बड़ा सवाल था कि आखिर इसका पत, इसका जो पति है वो कहाँ चला गया, उसने ऐसा क्यों किया। कई सारे सवाल थे। एक एक करके पुलिस इन सवालों का जवाब जानने की कोशिश करती है, लेकिन उससे पहले जो महिला है उसको इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया जाता है, लेकिन फिर उसे गोवा रेफर कर दिया जाता है। गोवा के अस्पताल में उसे ले जाया जाता है। वहाँ पर उसकी जो है खान पीन पर जो डॉक्टर्स हैं वो ध्यान देते हैं, उसको प्रोटीन दिया जाता है, विटामिन्स दिए जाते हैं, कई सारी ऐसी चीज़ें दी जाती हैं जिससे वो धीरे धीरे रिकवर कर सके या उसके शरीर में जिन जिन चीज़ों की कमी है वो पूरी हो सके। लेकिन अब ऐसे में जो पुलिस हैं वो लगातार इन्वेस्टिगेशन करते हैं, क्योंकि ये जो मामला था, जो महिला बताई जाती है विदेशी महिला थी, पता लगता है जब उसके पास से सामान चेक करते हैं जंगल में तो मिलता है इकतीस हज़ार रुपये, एक टैबलेट मिलता है, फ़ोन मिलता है, उसका पासपोर्ट मिलता है जो जिस पे पता लग, जिससे ये साबित हुआ कि वो अमेरिकी नागरिक है, और तो और आधार कार्ड मिलता है। पुलिस के लिए ये थोड़ा शॉकिंग था। अब ऐसे में जो पुलिस वाले थे उनके दिमाग में एक सवाल खटकता है कि आखिर इस महिला का आधार कार्ड कैसे बन गया, ये कैसे यहाँ पर आई, और कई तरीके के सवाल पैदा होते जाते हैं। तो ऐसे में जब महिला ने अपने हस्बैंड के बारे में बताया तो पुलिस वालों को लगा हो ना हो इसके हस्बैंड के बारे में पूछताछ करनी चाहिए, क्योंकि अमेरिका जो अमेरिकी दूतावास है वो भी एक्टिव हो गया था जब उसे ये खबर मिली कि अमेरिका की एक महिला जंगल में इस तरह से मिली है। तो उन्होंने भारत सरकार से भी अपील की कि जल्द से जल्द इस पूरे केस में कार्रवाई की जाए और जो भी गुनाहगार है उसे पकड़ा जाए। अब ऐसे में जो पति है सबसे पहली सुई उसी पर गई, क्योंकि महिला ने बताया था। इसके लिए पुलिस की दो टीमें बनाई जाती हैं। तमिलनाडु जाया जाता है क्योंकि बताया जाता है कि जो महिला है वो आज से 10 साल पहले तमिलनाडु आई थी, यहाँ पर आके वो योगा सीख रही थी। महिला जो है वो मैसाचुसेट्स की रहने वाली है और यहाँ पर वो एक बैले डांसर थी और योगा की टीचर थी, और योगा को सीखने के लिए ही वो भारत आई थी कि भारत आकर वो अच्छे से और योग सीख सके, और इसके लिए वो उसने तमिलनाडु चुना। तमिलनाडु में आकर वो रहती है और यहीं से फिर उसकी कहानी शुरू होती है और फिर अचानक वो एक दिन ऐसे जंगल में बंधी हुई मिलती है। लेकिन जब पुलिस वाले इन्वेस्टिगेट करते हैं, जैसा कि महिला ने बताया कि मदुरा रेलवे स्टेशन से उसका पति उसे लेकर आता है और फिर सीधे जंगल लाता है, वहाँ जाकर उसे बांध देता है। पुलिस जब सीसीटीवी खंगालती है तो ऐसी कोई फुटेज नहीं मिलती, ऐसा कोई सबूत नहीं मिलता। फिर पुलिस पहुंचती है सीधे तमिलनाडु, जहां महिला रहा करती थी। वहां जाने के बाद एक किराए के मकान में वो रहती थी। वहां जब पूछताछ की जाती तो पता लगता है इसका तो कोई पति ही नहीं है। अब सारी कहानी जानने के बाद, एक एक तरीके से जांच पड़ताल करने के बाद डॉक्टर से जब पूछताछ की जाती है तो डॉक्टर्स बताते हैं कि जिस लेडी को आप अस्पताल में लाए हैं वो एक तरीके से मेंटली इल है, उसे मानसिक बीमारी है, वो दिमाग से अस्वस्थ है और उसका इलाज किया जाना चाहिए। और तो और पुलिस को पता ये भी चलता है कि जो महिला है उसके टैब, उसके फ़ोन और उसकी जो उसके जो भी पासपोर्ट वगैरह मिला उसमें ऐसी कोई भी संदिग्ध चीज़ नहीं थी जिससे किसी और पर शक किया जा सके। हाँ, एक उसका आधार जो था वो सवालों के घेरे में था कि उसको आधार इतनी आसानी से कैसे मिला और किसने बनाया। साथ ही साथ सीसीटीवी के आधार पर यह भी पुख्ता होता है कि उसका कोई पति नहीं है, किसी ने उसे मदुरा रेलवे स्टेशन नहीं छोड़ा, वहाँ से लेकर कोई जंगल नहीं आया। अब इसके बाद जब पुलिस उस जगह पर जाती है जहाँ वो बंधी हुई मिली थी तो उसी के कुछ दायरे में चाबी मिलती है। वो उसी ताले की थी जिससे उस वो महिला जो है वो पेड़ से बंधी हुई थी। अब जब पुलिस और चीज़ें खंगालती है तो पुलिस को पता लगता है कि महिला एक बार ऐसा नाटक और कर चुकी है। ये जो महिला है इसका नाम भी पुलिस को पता लगता है, ललिता काई। और इसके बाद पुलिस को पता लगता है कि जो ललिता काई है वो पहले भी आज से साल 2020 में ऐसा ड्रामा कर चुकी है। उसने तमिलनाडु के एक जंगल में ही खुद को पहले बांध लिया था, लेकिन उस वक्त कुछ ही देर में लोगों ने इसे देख लिया और वहाँ से खोल लिया। तो यह खबर सुर्खियों में नहीं आई थी, मीडिया में नहीं आई थी, जिसकी वजह से जो ये महिला है ये एक तरीके से बच गई या इस यूँ कहें कि मीडिया में नहीं आ पाई, लोग इसके बारे में नहीं जान पाए। लेकिन इस वक्त ये मामला काफ़ी बड़ा हो गया क्योंकि मीडिया में आ गया था। और इसको लेकर एक चीज़ और सामने आई थी, ये बताया जा रहा था कि ये महिला मानसिक रोगी है, मानसिक तौर पर बीमार है और इसीलिए इसने इस तरीके से एक नाटक रचा, ये अपने आप को खुद जंगल में ले लेकर आई, इसने चुना, इस जंगल को चुना क्योंकि इसे लगा कि बहुत ही एक तरीके से भी वैसा इलाका है, बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे हैं, जानवर हैं, एक बिल्कुल ही जिसे कहते हैं ना कि बहुत ही ज़्यादा डेंसिटी का इलाका है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा घनत्व है और इसीलिए इसने उस इलाके को चुना। ये जंजीर वगैरह इकट्ठा करती है, वहाँ ले जाकर खुद को बांधती है। ऐसा पुलिस ने इस पूरे केस में बताया है कि खुद को बांधती है और इसके बाद चाबी उसी आसपास एरिया में फेंक देती है और फिर ये बंधी रहती है। और इस ये सब हो जाने के बाद जब चीज़ें खुलती हैं, गांव वाले देखते हैं, पुलिस वाले देखते हैं, चीज़ें सामने आती हैं, तब एक एक करके ये चीज़ें खुलती चली जाती है और ये बता देती है कि इसके पति ने ऐसा किया है। लेकिन पति का तो कोई रोल ही नहीं है, पुलिस ने पूरी तरीके से नकार दिया। लेकिन अब ऐसे में कई सारे सवाल ज़रूर खड़े हो रहे हैं कि आखिर महिला ने ऐसा क्यों किया? क्या इसका वीज़ा खत्म हो रहा था इसलिए महिला ने ऐसा किया, या कोई और चीज़ें हो सकती हैं? पुलिस का एक आकलन वीज़ा को लेकर भी है, लेकिन फिर भी पुलिस ने इस पूरे केस में नई धारा बीएनएस के तहत जो धाराएं हैं वो लगाई हैं और साथ ही साथ अज्ञात लोगों पर केस दर्ज किया है, क्योंकि पति की जो पूरी थ्योरी है वो तो इसकी गलत साबित हो गई। पर ऐसे में पुलिस का ये सवाल अभी बाकी है कि आखिर महिला ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि ये पुलिस ने बता दिया है कि उस महिला ने खुद को खुद ही बांधा है, कोई तीसरा शख्स इन्वॉल्व नहीं है, उसको किसी ने टॉर्चर नहीं किया, वो खुद ही अपने आप जंगल में जाकर उसने अपने आप को बांध लिया जंजीर से और फिर उसने वो चाबी को फेंक दिया। लेकिन अब ऐसे में सवाल ये खड़ा हो रहा है कि महिला ने ऐसा क्यों किया? क्या वो मानसिक रूप से बीमार है, उसने इसलिए ऐसा कर लिया? क्या कोई और वजह है, कोई उसे सच में परेशान कर रहा था, या फिर जो महिला है उसने वीज़ा के लिए ही सारा ड्रामा रचा और पहले भी, इससे पहले जब उसने 2020 में ऐसा किया था तो भी ऐसा क्यों किया? फिलहाल जो महिला है उसका इलाज चल रहा है। जो डॉक्टर्स हैं मेंटल हॉस्पिटल के, उन्होंने उस महिला से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने बताया कि वो 80% रिकवर कर चुकी है, वो धीरे-धीरे बात कर रही है, खाना खा रही है, एक्सरसाइज कर रही है और जैसे ही वो स्वस्थ हो जाएगी तब पुलिस उससे कोई भी पूछताछ कर सकती है। हालांकि जो अस्पताल की डॉक्टर हैं उन्होंने ये ज़रूर बता दिया है कि जितनी उन्होंने महिला से बात की तो उन्होंने ये ज़रूर बताया कि हाँ, इसने अपने पति होने की बात को नकारा है। उन्होंने ये ज़रूर बताया कि हाँ, ये जो महिला है इसकी शादी नहीं हुई। तो डॉक्टर ने भी एक तौर पर ये साफ कर दिया है कि महिला की शादी नहीं हुई है और जो कहानी उसने पहले बताई थी कि उसके पति ने उसे जंगल में बांधा है वो पूरी तरीके से झूठ और नकली है।